क्या आप टाइम ट्रैवल करना चाहेंगे? टाइम मशीन एक कोरी कल्पना है या फिर कुछ और? क्या हकीकत में हो सकता है टाइम ट्रैवल? जाने क्या कहता है फिजिक्स? क्या वाकई संभव है अतीत में जाकर अपनी गलतियाँ सुधारना? क्या टाइम ट्रैवल संभव है? अल्बर्ट आइंस्टाइन का मशहूर सापेक्षता का सिद्धांत क्या कहता है? विज्ञान कहता है कि टाइम ट्रैवल संभव है, लेकिन कई विरोधाभास हैं। हिंदू धर्म और टाइम मशीन का क्या रहस्य है? कनाडा वैज्ञानिक का दावा, टाइम लाइन की मदद से टाइम ट्रैवल संभव है। नमस्कार दोस्तों, मेरे चैनल पर आने का आपका स्वागत है। आज इस वीडियो में मैं यही बताऊँगी कि क्या ये संभव है कि हम टाइम ट्रैवल करके अपने भूतकाल में जाएँ और कुछ अपनी गलतियाँ सुधार पाएँ, या हम अपने भविष्य में जाके देख पाएँ कि आगे होने वाली क्या घटनाएँ हैं जिससे हम बच सकते हैं। तो वीडियो बहुत इंटरेस्टिंग होने वाला है, आप वीडियो के अंत तक बने। जो इस वीडियो पे नए, मेरे चैनल पे नए हैं वो इसे सब्सक्राइब करें, शेयर करें, लाइक करें, कमेंट करें। तो चलिए शुरू करते हैं टाइम ट्रैवल की ये जर्नी। टाइम मशीन का संबंध गति से है। समय की सीमाएँ लांघ कर अतीत और भविष्य में पहुँचने की परिकल्पना तो मनुष्य करता रहा है। भारत में ऐसे कई साधु संत हुए हैं जो आँख बंद कर अतीत और भविष्य में झांक लेते थे। पौराणिक कथाओं द्वारा के अनुसार अगर हम देखें तो देवी देवता एक ग्रह से दूसरे ग्रह और एक समय से दूसरे समय में चले जाते थे। अब सवाल ये है कि ये काम मशीन से कैसे हो। इंग्लैंड के मशहूर लेखक अल्बर्ट हर्बर्ट जॉर्ज वेल्स ने अठारह में द टाइम मशीन नामक एक उपन्यास प्रकाशित किया था, जो समूचे यूरोप में तहलका मच गया था। इसको सुनकर, देखकर इस उपन्यास में वेल्स ने टाइम मशीन की अद्भुत कल्पना की, या उनकी कल्पना का एक ऐसा आविष्कार था जिसे विश्व भर के विज्ञान लेखक आज तक उपयोग कर रहे हैं। उपन्यास से प्रेरित होकर इस विषय पर और भी कई तरह के कथा साहित्य रचे गए। इस कॉन्सेप्ट पर हॉलीवुड में एक फिल्म भी बनी। हालाँकि वेल्स के उपन्यास में व्यवहारिक रूप से कई विसंगतियाँ हैं। टाइम ट्रैवल, क्या ये टाइम मशीन जो है ये एक कोरी कल्पना है या सब कुछ और भी है? अगर हम बात करें तो प्राचीन काल में सनत कुमार, नारद, अश्विन कुमार और कई हिंदू देवता टाइम ट्रैवल करते थे। टाइम मशीन की कल्पना भी भारतीय धर्म ग्रंथों से ही प्रेरित है। आप सोचेंगे कैसे? वेद और पुराणों में ऐसी कई घटनाओं का जिक्र है। उदाहरणार्थ रेवत नाम का एक राजा ब्रह्मा के पास मिलने ब्रह्मलोक गया और जब वह धरती पर पुनः लौटा तो यहाँ एक चार युग बीत गए थे। तो आप इससे समझें कि ये चीजें आज की नई फिजिक्स नहीं है। फिजिक्स का ये वो रूप जो बहुत पहले से ही इस धरती पर मौजूद है। अब सवाल होता है आज के प्रेजेंट टाइम, प्रेजेंट टाइम को देखते हुए कि क्या वाकई संभव है अतीत में जाकर आप अपनी गलतियां सुधार लें? विज्ञान क्या कहता है कि टाइम ट्रैवल संभव है, लेकिन कई विरोधाभास हैं। कनाडा के वैज्ञानिक का दावा कि टाइमलाइन की मदद से टाइम ट्रैवल संभव हो सकता है। क्या आपने अतीत में कभी कोई गलती की है जिसे आप ठीक करना चाहते हैं? पिछली गलतियों को सुधारना एक कारण है जो समय यात्रा यानी टाइम ट्रैवल को इतना आकर्षक बना देता है, जैसा कि अक्सर साइंस मूवी में दिखाया जाता है। टाइम मशीन के साथ अब कुछ भी स्थायी नहीं है, आप हमेशा वापस जा सकते हैं और इसे बदल सकते हैं। लेकिन क्या हमारे ब्रह्मांड में टाइम ट्रैवल वास्तव में संभव है या सिर्फ कहानियों तक सीमित है? समय और कारणता यानी टाइम एंड कैजुअलिटी की हमारी आधुनिक समझ सामान्य सापेक्षता से आती है। भौतिक विज्ञानी अल्बर्ट आइंस्टाइन का सिद्धांत अंतरिक्ष और समय को एक सिंगल यूनिट स्पेस टाइम में जोड़ता है और किसी भी अन्य स्थापित सिद्धांत से बेजोड़ स्तर पर वे दोनों कैसे काम करते हैं इसका उल्लेखनीय जटिल विवरण भी प्रदान करता है। दशकों से भौतिक वैज्ञानिक यह पता लगाने के लिए सामान्य सापेक्षता यानी जनरल रिलेटिविटी का उपयोग करने की कोशिश कर रहे हैं कि क्या टाइम ट्रैवल संभव है। यह पता चला है कि आप उन समीकरणों को लिख सकते हैं जो टाइम ट्रैवल का वर्णन करते हैं और पूरी तरह से संगत और सापेक्षता के अनुसार है। लेकिन भौतिकी गणित नहीं है और समीकरण निरर्थक है यदि वे वास्तविकता में किसी भी चीज से मेल नहीं खाते हैं। टाइम ट्रैवल के खिलाफ भी कई तर्क हैं। देखो, दो मुख्य मुद्दे हैं जो हमें लगता है कि ये समीकरण अवास्तविक हो सकते हैं। पहला मुद्दा व्यवहारिक है। टाइम मशीन बनाने के लिए ऐसे बाहरी पदार्थ की आवश्यकता होगी जो कि नकारात्मक ऊर्जा यानी नेगेटिव एनर्जी के साथ है। हम अपने दैनिक जीवन में जो कुछ भी देखते हैं उसमें सकारात्मक ऊर्जा यानी पॉजिटिव एनर्जी है। तो नकारात्मक ऊर्जा वाला पदार्थ कोई ऐसी चीज नहीं है जिसे आप बस इधर उधर पड़े हुए पा सकते हैं।
क्वांटम यांत्रिकी से हम जानते हैं कि यह सिद्धांत रूप से ऐसा पदार्थ बनाया जा सकता है, लेकिन बहुत कम मात्रा में और बहुत कम समय के लिए। अब टाइम ट्रैवल की आपने साइंस फिक्शन तो फ़िल्में अक्सर देखी ही होंगी। क्या वाकई ऐसा होता है कि कोई भविष्य में या फिर भूत में चला जाए? या हम इस विषय पर दूसरों से बात करते हैं तो अधिकांश लोग इसे साइंस फिक्शन बताकर खारिज कर देते हैं। लेकिन क्या आप जानते हैं कि विज्ञान ने टाइम ट्रैवल के सिद्धांतों को पूरी तरह से खारिज नहीं किया है? अठारह में पहली बार हुआ था इसका ज़िक्र। टाइम ट्रैवल अर्थात समय यात्रा, इसके बारे में शुरुआती बातें अठारह प्रका, में प्रकाशित किए गए द टाइम मशीन उपन्यास में मिलती है। इसे विज्ञान गल्प के जनक माने जाने वाले प्रसिद्ध वैज्ञानिक विज्ञान लेखक एच जी वेल्स ने लिखा था। लेकिन यह आविष्कारिक तरीके से समझाने योग्य नहीं था। साइंस और सिनेमा के क्षेत्र में टाइम ट्रैवल की अवधारणा कुछ वैज्ञानिक सिद्धांतों पर आधारित रही है। इस सिद्धांत की व्याख्या करने वाले महा, महान वैज्ञानिक अल्बर्ट आइंस्टाइन ने दुनिया को अपनी जब सापेक्षता के सिद्धांत से परिचित कराया था। टाइम ट्रैवल की सोच को समझने के लिए रिलेटिविटी के सिद्धांतों को समझना ज़रूरी है। इस सिद्धांत से पहले समय को कब सभी के लिए समान, स्थिर या निरपेक्ष माना जाता था, जिसका मतलब है कि किसी भी व्यक्ति के लिए समय स्थिर होगा, चाहे वह दुनिया के किसी भी कोने में क्यों ना हो। इस धारणा को आइंस्टाइन ने खत्म किया। उन्होंने बताया कि समय सभी के लिए एक समान नहीं होता, यानी दो अलग अलग स्थानों पर मौजूद व्यक्तियों के लिए समय भिन्न होता है। उनके अनुसार दो घटनाओं के बीच का समय उस व्यक्ति की गति और उस दर्शक की दृष्टि के आधार पर निर्भर करता है। साइंस क्या कहता है? समय यात्रा के बारे में वैज्ञानिकों के बीच मतभेद हमेशा रहा है। कुछ वैज्ञानिक इसे संभव मानते हैं, जबकि कुछ इसे पूरी तरह से नकारते हैं। 1915 में अल्बर्ट आइंस्टाइन ने सापेक्षता के सिद्धांत के द्वारा एक नई दृष्टिकोण प्रस्तुत किया। उन्होंने समय और गति के बीच संबंध को स्पष्ट किया। उन्होंने ये बताया कि समय एक गति से नहीं चलता, बल्कि पूरी तरह से गति यानी स्पीड पर आश्रित होता है। जैसे कि अगर आपकी गति ज़्यादा है तो आप तय दूरी को कम समय में पूरी कर सकते हैं, जबकि धीमी गति से आपको ज़्यादा समय चाहिए होगा। अगर आप अपनी गति बहुत तेज कर लें तो आप समय से आगे निकल सकते हैं, जिसे हम भविष्य भी कह सकते हैं। यूनिवर्स में घट रही चीज़ों की एक निश्चित स्पीड लिमिट है, जैसे कि लाइट की स्पीड है, यानी लाइट की स्पीड से अधिक नहीं हो सकती। अगर हम अपनी स्पीड को लाइट की स्पीड में बदल दें तो क्या होगा? हो सकता है हम लाइट की स्पीड से ट्रैवल करने में अभी के समय से आगे निकल जाएँ।
साइंस में तो ज़रूर मिलता है टाइम ट्रेवल का संकेत। जैसा कि 1971 में जोसेफ सी हाफेले और रिचर्ड ई कीटिंग ने सापेक्षता के सिद्धांत के आधार पर एक एक्सपेरिमेंट किया था, जिसका नाम हाफेले कीटिंग एक्सपेरिमेंट था। इस एक्सपेरिमेंट में चार एटॉमिक क्लॉक यानी परमाणु घड़ी का इस्तेमाल किया गया था। इन घड़ियों को लेकर उन्होंने धरती के दो चक्कर लगाए, लेकिन जब वे वापस लौटे तो उनके नतीजे हैरान करने वाले थे। उन्होंने अपनी ऑब्जर्वेटरी में एक परमाणु घड़ी छोड़ दी थी, वहीं बाकी तीन घड़ियाँ उनके साथ धरती का चक्कर लगा रही थी। जब वे वापस लौटे तो उन्होंने पाया कि सभी घड़ियों के टाइमिंग अलग अलग थी। इस एक्सपेरिमेंट के बाद एक बात साफ हो गई कि अगर हम अपनी स्पीड को बढ़ा लें तो हम समय से आगे बढ़ सकते हैं, यानी भविष्य में जा सकते हैं। हालाँकि अभी तक शायद विज्ञान उतनी तरक्की नहीं कर पाया है जिससे हम समय की गति से आगे निकल सके, लेकिन भविष्य में ऐसा हो सकता है। समय की यात्रा एक रोमांचक विषय जरूर है। कई हैरत अंगेज कहानियाँ और कथाएँ हैं जिन्हें जिन्होंने न केवल आम जनता को बल्कि कई वैज्ञानिकों को भी इस विषय की ओर आकर्षित किया है। इसमें एक और रोमांचक पहलू होता है टाइम मशीन, जैसा मैं अभी बता चुकी हूँ। और अल्बर्ट आइंस्टाइन जैसे वैज्ञानिकों ने तो कुछ भौतिक नतीजे निकाले हैं जो टाइम ट्रैवल की अवधारणा में वैज्ञानिक तड़का डालते हैं। जब वे कहते हैं कि अगर प्रकाश की गति पृथ्वी की घूर्णन की दिशा के विपरीत यात्रा की जाए तो हम इतिहास की यात्रा कर सकेंगे, लेकिन यह केवल एक सैद्धांतिक बात है। तो क्या समय की यात्रा संभव है? एक स्पष्ट संभावना का जो सवाल है वो ये है कि ये एक गंभीर विषय है क्योंकि university of Maryland Baltimore county में एस्ट्रोनॉमी और एस्ट्रोफिजिक्स की assistant professor AD Ford conversation में प्रकाशित अपने लेख में कहती हैं कि अगर ब्रह्मांड के ऊष्मागतिकीय सिद्धांतों को माना जाए तो यह संभव हो सकता है। इसका दूसरा सिद्धांत कहता है कि ब्रह्मांड में वस्तुएँ समय के साथ या तो एक सी ही रह सकती हैं या फिर विकृत हो सकती हैं। यह एक तरह के अंडे के ऑमलेट से अंडा फिर से हासिल करने जैसा होगा। समय आगे की ही दिशा में बढ़ सकता है, पीछे की दिशा में नहीं। जबकि अल्बर्ट आइंस्टाइन के सापेक्षता के विशेष सिद्धांत सुझाव देते हैं कि समय अलग-अलग लोगों के लिए विभिन्न दर से बीतता है। इसके अनुसार प्रकाश की गति के करीब से यात्रा करने वाले अंतरिक्ष यान का यात्री पृथ्वी की तुलना में समय धीमा अनुभव करेगा। इस तरह का यान अभी तक तो नहीं बना, पर इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन में 520 दिन रहने के दौरान अंतरिक्ष यात्री स्कॉट कैली की उम्र उनकी जुड़वा भाई अंतरिक्ष यात्री मार्क कैली की तुलना से में धीमी गति से बढ़ी थी। फिर आती है वार्म होल की अवधारणा। कई वैज्ञानिक इस तरह के विचारों पर पड़ताल कर रहे हैं जिनमें सैद्धांतिक तौर पर समय यात्रा संभव हो सके।
इनमें एक धारणा वार्म होल की है। यह अंतरिक्ष की एक काल्पनिक सुरंग है जो ब्रह्मांड की यात्राओं में शॉर्टकट बना सकती है। यानी इसमें चलने वाले हिस्से में प्रवेश कर स्थिर हिस्से से निकलने से इंसान इतिहास में चला जाएगा। लेकिन क्या ये केवल सैद्धांतिक अवधारणा है? यहाँ कुछ विरोधाभास भी हैं। समय की यात्रा के साथ कई तरह के विरोधाभास हैं, जिसमें एक मशहूर ग्रैंडफादर पैराडॉक्स है, जिसने एक काल्पनिक समस्या पैदा हो सकती है। यदि कोई समय में पीछे जाए और दादा दादी को मिलने से ही रोक दे तो वह तो पैदा ही नहीं हो सकेगा। ऐसे में इस समय के पीछे जा ही कैसे सकता है? मशहूर भौतिकविद स्टीफन हॉकिंग्स ने भी एक डिनर पार्टी रखी थी और उसके खत्म होने के बाद इंटरनेट पर भविष्य के समय यात्रियों को भोज पर आमंत्रण दिया था कि वे इस बीत चुके समय की पार्टी में शामिल हों। हॉकिंग के निमंत्रण में तारीख, जगह के कोऑर्डिनेट्स और समय एक तक का तक का उल्लेख था, जो निमंत्रण देते समय ही बीत चुका था, लेकिन इस पार्टी में कोई नहीं आया। उनके मुताबिक टाइम ट्रैवल संभव नहीं है, क्योंकि इसका सबसे बड़ा सबूत यही है कि हम भविष्य के यात्रियों पर हमला नहीं हुआ है। लेकिन यह सवाल नहीं खत्म हो जाता। टाइम ट्रैवल और शक्तिशाली टेलीस्कोप के बारे में भी बात करते हैं, जिसके पास समय की यात्रा का खास तरीका है। वे ब्रह्मांड के इतिहास के उस हिस्से का अवलोकन कर सकते हैं जिनका प्रकाश लाखों करोड़ों साल बाद पृथ्वी तक पहुँच रहा है, जहाँ तक कि हम जिन तारों के आकाश में दिख जाते हैं, देख पाते हैं, उनमें से अधिकांश तो मर ही चुके हैं और जिस गैलेक्सी को देख पा रहे हैं वे आज की नहीं बल्कि करोड़ों अरबों साल पुरानी है। नासा का जेम्स वेब स्पेस टेलीस्कोप ऐसी गैलेक्सी देख पा रहा है जो बिग बैंग की शुरुआत में यानी करीब तेरह दशमलव सात अरब साल पहले बनी थी। वहीं हमारे निकट भविष्य में टाइम मशीन होने की कोई संभावना नहीं है। वैज्ञानिक जरूर इस विषय पर विचार, इस विषय विषय पर नए विचारों की पड़ताल तो कर रहे हैं, लेकिन फिलहाल तो यह विज्ञान फंतासी का ही विषय बन चुका है। आपका क्या ख्याल है? अपनी प्रतिक्रिया जरूर दें।